जो आप ये सोचते हैं कि भैया 50,000 वैकेंसीज में मेरा नहीं हुआ तो यूपी पुलिस में जो 38,000 या 37,000 की बात चल रही है तो क्या इसमें मेरा हो जाएगा? इसका कारण बता देता हूं बच्चों। ये थी SSC GD की वैकेंसी, इनमें आप फेल हुए, जो हाल फिलहाल में फेल हुए उनके लिए है अभी ये बात, पास हुए हो तो बहुत बढ़िया बात है। और यूपी पुलिस नौकरी भी अच्छी है, नो डाउट, वर्दी का रौब पुलिस में ही दिखता है, ये भी बात पक्की है। वो देश रक्षा का अगर इसका मन है वो जीडी में जाता है, बिल्कुल। जनता की रक्षा का मन है वो पुलिस में जाता है, बिल्कुल। वर्दी का रौब दिखाने का मन है तो वो यहाँ जाता है। वर्दी लवर यहाँ जाते हैं, रौब वाले यहाँ जाते हैं, दोनों में फर्क यही है। अब आप देखो कि यार ये जो ना 37,000 और ये जो 50,000 है, यहां पर अगर आप यूपी के पद देखोगे ना वो 4216 थे यूपी के लिए, सिर्फ 4216। तो आपने जो फाइट लड़ी है ना वो 50,000 की नहीं लड़ी, वो 4216 पदों की लड़ी है। और यहाँ जो ये आएंगे पद, ये यूपी के लिए आएंगे? नहीं सर, इसमें भी अदर स्टेट आते हैं। अब आप सुन लो, इसमें मात्र 10% अदर स्टेट के सिलेक्शन होता है, मात्र 10%। 10% में ऑलमोस्ट सारे अदर स्टेट रहते हैं। क्यों सर ऐसा कोटा फिक्स? कोटा फिक्स नहीं है। अदर स्टेट जो भी यूपी पुलिस का फॉर्म भरता है वो सब जनरल में काउंट होता है, कोटा फिक्स नहीं है। और जो पिछला रिकॉर्ड है वो ये कहता है कि करीब 10% अदर स्टेट की अदर स्टेट ले जाते हैं 10%। अगर इसमें से 10% यानी 3700 वैकेंसीज वो ले भी गए तो अभी आपके पास 33,300 बचती हैं। अब आप सोचो ये सिर्फ यूपी के लिए, आप सोचो ये ऑन एन एवरेज रहा है अब तक, यहां 4216 थी और यहां 33,300। अब आप सोचो ना बच्चों यार ये तो इससे 8 गुनी वैकेंसीज हैं, तो यहां तो इसके मुकाबले अगर उस कंपटीशन से कंपेयर कर रहे हो तो भाई इससे करो। वहां तो आपकी जो वैकेंसीज थी वो सिर्फ इस पे फाइट थी, और लड़कियों में देखो तो सिर्फ 400 पद थे, और यहां तो लड़कियों के 20% रहेंगे। लड़कियों के लिए तो बहुत आसान होता है यूपी पुलिस इसके मुकाबले, SSC GD के मुकाबले। इस कंपटीशन को दिखा करके आपकी आंखें खोलना चाहता था कि बच्चों आप डरो मत, यूपी पुलिस है आपके पास, आंखें खोल के देखो, लेकिन पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इसके इंतजार में भी बहुत सारे बच्चे बैठे हैं।